तुझे क्या पता तेरे इंतजार में वक्त कैसे गुजा रहा है? एक बार नहीं, हजारों बार तेरी तस्वीर को निहा रहा है. चांते हैं हम लक्षमी, क्या है आपके दिल का हाल? और यहां तो खुलन खुला हुआ है, लक्षमी और मलिश्का का आमना सामना. तो क्या है मेरे शोब भाग्य लक्षमी का अपडेक, चलिए ले चलता हैं आपको सीधा इनके पास. रिशी के मम्मी के साथ हुआ हाथ सांग. लक्षमी पर फिर लगेगा इनसाम, फिर से रिशी होंगे गलत पहनी का शिकार. जी टीवी के सीरल भाग्य लक्षमी में होने जा रही है रिशी और मलिश्का की सगाई, लेकिन इस सगाई में रिशी कश्म कश्म है, क्योंकि उनके सामने आ गया है लक्षमी का सच. असल में शालू ने रिशी को बता दिया है कि घर में मोर्चा वाली जो औरते आई थी, उन्हें लक्षमी ने नहीं, बलकि शालू ने बुलाया था, ये बात सुनकर रिशी का दिल फिर से लक्षमी के लिए थड़कने लगा है. तो वहीं शालू के कहने पर लक्षमी भी रिशी से अपने प्यार का इजहार करने आ जाती है. रिशी लक्ष्मी की बात सुनने के लिए उठने ही वाला होता है कि रिशी की मम्मी नीलम लक्ष्मी से बात करने के लिए पहुच जाती है और इसी बीच फिसल जाता है उनका पैर और हो जाता है उनके साथ आदसा हाला कि लक्ष्मी ने उन्हें बचाने की कोशिश की थी लेकिन वो बचाना सकी जब लक्ष्मी आती है सगाई रोकने के लिए तो मैं चाहता हूं कि लक्ष्मी की बात सुनू और जब सुनने जाता हूं तो मॉम जा रही है लक्ष्मी से बात करने के लिए कि तुम कुछ भी हो जाए आज ही सगाई होके रहेगी तो जब उपर जा रही है तो उनका पैर फिस आपने कहा accident हो रहा है सीडियों से pair slip हो जाता है नीलम का और नीलम गिर जाती है अब उसका कितनी चोटाती है क्या repercussions होते हैं वो तो हमें आने वाले पिसोद में पता चलेगा भै नीलम ने तो अपने इरादे पक्के कर रखे थे मलिश्का को अपनी बहु बनाने के लेकिन इस हाथ से किचलते रिशी और मलिश्का की सगाई पर लग गया प्रेक और उनका ख्वाब पूरा ना हो सका फिलाल तो रिशी अपनी मम्मे को उठा कर सीधा अस्पताल ले जा रहा है अब अस्पताल जाकर देखना होगा कि नीलम की हालत कितनी गंभीर है वैसे बता दे कि सीड़ियों पर तेल गिराया गया था और उसके पीछे बलविंदर का हाथ है हालकि एथ हाथ से का इल्जाम सीधा लक्षमे पर लगने वाला है तो देखते रहिए साज बहु और बेटिया क्योंकि वही बताएंगी भाग लक्षमे का आने वाला ट्वेस्ट मुंबई से बीरो रिपोर्ट